हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite YouTube channel SK education में। National Institute of Fashion Technology NIFT New Delhi के अंदर कुछ वैकेंसीज निकली हुई हैं जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिसर के लिए। उसकी कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको प्राप्त होगी, इसलिए वीडियो को आपको पूरा देखना है। एडवर्टाइजमेंट नंबर तीन दो हज़ार बीस डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है जेटीओ के लिए। तो फ्रेंड यहाँ पे आप पोस्ट नेम देख पा रहे हैं, जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर है। यहाँ पे पे लेवल है, यहाँ पे अनरिजर्व के लिए नंबर ऑफ पोस्ट है वो आपको सोशल कैटेगरी वाइज बता रहा हूँ। नंबर ऑफ अनरिजर्व के लिए आठ हैं, एससी के लिए दो हैं, एसटी के लिए एक है, ओबीसी के लिए चार हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए एक है, टोटल सोलह वैकेंसी है। पीडब्ल्यूडी के लिए दो हैं। लोकेशन कौन सी रहेंगी वो आप यहाँ पे देख लीजिए कि one is in the campuses located at the Bengaluru, Bhopal, Bhubaneswar, Chennai, Gandhinagar, Hyderabad, Jodhpur, Kangra, Kannur, Kolkata, Mumbai, New Delhi, Patna, Raebareli, Shillong and head office. जो ग्रॉस सैलरी है वो include basic pay, allowances plus में DA, TA and HRA at prescribed rates पे आपको मिलेंगी। इसमें जो फ्रेंड्स एलिजिबिलिटी कंडीशंस की हम बात करें तो जो master degree of a recognized university in Hindi with English as a compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्ट और as the medium of examination at the degree level, और master degree of a recognized university in English with Hindi as a compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्ट और as the medium of examination at the degree level, और master degree of a recognized university in any subject other than Hindi और English with Hindi medium and English as a compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्ट और as the medium of a examination at the degree level, या फिर मास्टर डिग्री हो in any subject other than Hindi और English with English medium and Hindi as a compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्ट। इसी के साथ साथ में रिकॉग्नाइज डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए in translation from English to Hindi and Hindi to English, और टू इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस होना चाहिए of translation work from Hindi to English and vice versa. <clears throat> इसमें एज की हम बात करें तो thirty years as on the last date for the receipt of the application होना चाहिए। इसमें नो एज लिमिट है for the NIFT employees working on regular और लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हैं, उनके लिए कोई एज लिमिट नहीं है।
एज रिलैक्सेशन भी आपको मिलेगा एज पर गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग। सिलेक्शन प्रोसेस की हम बात करें तो इसमें आपको रिटन टेस्ट देना होगा। रिटन टेस्ट में दो पेपर होंगे, paper first and paper two. दोनों पेपर है वो हंड्रेड मार्क्स के होंगे और दोनों में ही ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पेपर फर्स्ट है वो जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश के क्वेश्चंस आएंगे और पेपर टू में जो आएगा वो shall be evaluated in respect of any those candidates who attend the minimum qualifying standard in paper first, minimum आपको करना पड़ेगा। ट्रांसलेशन एंड एसे टाइप की क्वेश्चंस आएंगे जिसमें आपको एक दूसरे में Hindi to English, English to Hindi में ट्रांसलेट करने हैं। इस टाइप से कुछ एसे भी हैं वो भी आपसे लिखवा के पूछे जा सकते हैं। ये फ्रेंड्स कुछ जनरल टर्म्स एंड कंडीशन है जिनको आपको देखना पड़ेगा। इसमें बताया गया है कि the candidates who had applied for the post of JTO sorry junior Hindi translator now redesigned as junior translation officer against earlier NIFT advertisement number एक जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर कॉन्ट्रैक्ट 2019, उनको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी जो कैंडिडेट हैं इंटरेस्टेड हैं वो इसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करने के बाद में आपको इस एड्रेस पे भेजने हैं। यहाँ से देखिए आप, office of the registrar, second floor, NIFT head office, Hauz Khas, New Delhi, ये पिन कोड नंबर है। और लास्ट डेट से पहले आपको भेजने हैं। लास्ट डेट क्या है वो भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। एप्लीकेशन फ़ीस की हम बात कर लेते हैं तो S C, S T, P W and women candidates के लिए कोई फीस नहीं है। The application fee of rupees 500 is required to be paid online by the general, EWS and OBC candidates for the post applied for. कैसे आपको अप्लाई करना है, आपको NIFT की वेबसाइट जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है उसमें जाकर क्लिक करना है और वहाँ पे ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। इन सभी की जो लास्ट डेट है वो 10 अगस्त 2020 है, शाम को साढ़े पाँच बजे तक। NIFT की वेबसाइट मैं आपको बता देता हूँ, triple W dot N I F T dot A C dot in है। वहाँ से भी आप ये जानकारी कंप्लीट है वो जुटा सकते हैं। वहीं आपको जाकर के ऑनलाइन फॉर्म है वो भरना पड़ेगा। आपको फ़ोन लाइन फॉर्म भरते समय आपको अपना जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है वो एक्टिव देने हैं जिस पे आप रेगुलरली यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आ गया होगा, पसंद आए तो लाइक करके शेयर करके ज़रूर बताएं। कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।